अगर आपको सब्ज़ी खाना पसंद है तो बैंगन आपको ज़रूर पसंद आता होगा। तो आज ना हम baigan kabharta बनाएंगे, लेकिन इसका खास बात यह है कि बैंगन को हम बिना पकाए हुए बनाएंगे, बहुत ही कम मेहनत के साथ झटपट से बनने वाले। कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, ना बैंगन को पकाना है, बस दस मिनट वाली रेसिपी है। तो यहाँ पर मैंने एक बैंगन लिया है। बैंगन का साइज़ आप देखिए, एक प्याज एक टमाटर इतना काफ़ी होता है इसके लिए। और चार हरी मिर्च लिए हैं। हरी मिर्च इसमें ज़रूरी होता है, इससे स्वाद बढ़िया आता है बैंगन का भरते का। चलिए फटाफट से पैन गरम करते हैं। प्याज को पहले छील लें, उसके बाद कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दें। उसके बाद उसमें थोड़ा सा जीरा, कलौंजी और थोड़ा सा यहाँ पर मैं मेथी के दाने डाल रही हूँ। आप पंचफोरन आता है ना, वो डाल सकते हैं इसमें। जब तक ये पकता है उधर फटाफट से आप प्याज को काट लें। मैं आपको टाइम भी बता रही हूँ कि कैसे कैसे बनाएंगे जो जल्दी बनेगा, तो इससे आपका टाइम बचेगा। उसके बाद प्याज काट के इसमें डाल दें। अब जब तक प्याज पकता है तब तक हम बैंगन को काटेंगे। तो इस तरीके से करने से ना आपका टाइम बचेगा और सुबह के लिए टाइम बचाना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर जब तक प्याज पक रहा है बैंगन को हम काट लेते हैं। तो बैंगन को ना आप क्या करें, पहले उसको छील लें। उसका जो छिलका होता है थोड़ा सा मोटा होता है, तो हम बैंगन को नहीं पका रहे हैं। बैंगन को जब हम Bharta बनाते हैं तो उसको पका के उसका छिलका निकालते हैं, लेकिन यहाँ पर हम डायरेक्ट बैंगन को बना रहे हैं क्योंकि हम टाइम बचा रहे हैं। तो उसका जो छिलका है उसको इस तरीके से ऊपर से निकाल देंगे। ज़्यादा डीप नहीं छीलना है, बस ऊपर से हल्का हल्का ऐसे करके सिर्फ उसका जो छिलका है उसको निकालना है। तो इस तरीके से मैंने बैंगन को छील लिया है। अब उसको छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो मैं इसको भी ऐसे छील लेती हूँ पहले। इसके बाद ऐसे जहाँ तक हो सके उसको छोटे टुकड़ों में काटने का कोशिश करें। इससे भी आपका टाइम बचेगा, आपका जो बैंगन है वो जल्दी पकेगा जब उसका Bharta बनाएंगे तो। और मैं एक सीक्रेट और चीज़ बताऊंगी जिससे आपका जो Bharta है उसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, बच्चे को भी पसंद आता है। ऐसे हमने काट लिया है छोटे टुकड़ों में। यहाँ पर प्याज का कलर चेंज हो गया है। प्याज को इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। और बैंगन को काट के ज़्यादा देर नहीं रखना है। बैंगन को फटाक से काटना है और उसको पैन में डाल देना है। इससे बैंगन काले नहीं पड़ेंगे। बैंगन को हमने पहले ही धो लिया था। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और यहीं पर मसाले डाल देंगे। तो मसाले में यहाँ पर ज़्यादा मसाला आपको नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही मसाले डालें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, उससे भी कम हरी मिर्च डालेंगे क्योंकि हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। और खुशबू के लिए यहाँ पर एक चौथाई चम्मच Garam masala डाल दें। बस इसमें तीन मसाले ही डालने हैं, धनिया वगैरह नहीं डालना है इसको। यहीं पर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। हरी मिर्च हमने पहले से काट के रखा था तो वो डाल देंगे। और नमक जब आप डालते हैं तो जो छोटी वाली चम्मच होती है ना उससे आधा चम्मच नमक डालें, इतना नमक लग जाएगा। और नमक अभी ही डालें, इससे हमारा जो बैंगन है वो जल्दी पकेगा। बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद इसको ढक के दो तीन मिनट के लिए पकने देंगे।
ढक दें। दो मिनट में फिर से इसको चेक करेंगे कि हमारा जो बैंगन है वो सॉफ्ट हुआ कि नहीं। बैंगन जब सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद ही टमाटर डालें। अगर आप पहले टमाटर डाल देंगे तो बैंगन को पकने नहीं देगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए बैंगन हमारा सॉफ्ट हो गया है, हल्का सा पक गया है। तो बीच में ऐसे थोड़ा सा जगह बनाएंगे और इसमें टमाटर को रख देंगे। तुरंत टमाटर को नहीं मिलाएंगे और फिर जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा ना उसके बाद उसको मिक्स करेंगे। तो टमाटर यहाँ पर मैंने बीच में रख दिया है, इसको ढक देंगे, दो मिनट के लिए फिर से पकने देंगे। दो तीन मिनट बाद यहाँ पर जब आप चेक करेंगे ना टमाटर भी सॉफ्ट हो जाता है, बैंगन और भी ज़्यादा पक जाता है। baigan bharta बना रहे हैं तो जितना ज़्यादा सॉफ्ट होगा उतना अच्छे से मिक्स होगा। अच्छे से इस तरीके से उसको चला हुए चलाएँ जिससे कि वो आपस में अच्छे से मिक्स हो। दो तीन मिनट बाद आप देखेंगे यहाँ पर बैंगन भी पक जाता है, टमाटर भी पक जाता है। और इसमें मसाले में हम जो डालेंगे इसका स्वाद बढ़ाने के लिए वो है यहाँ पर Tomato सॉस। तो Tomato सॉस डालने से ये मीठा नहीं होता है, इसका स्वाद बैलेंस होता है, क्योंकि इसमें जो टमाटर है ना उसका खट्टापन है। और यहीं पर थोड़ा सा Kasuri methi डाल रही हूँ मैं। अगर आपके पास धनिया का पत्ता है तो छोटे टुकड़ों में धनिया का पत्ता काट कर उसको यहाँ पर डाल दें। भरते का स्वाद इससे भी बढ़ जाता है। तो में से कोई एक चीज़ ही डालें। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इस तरीके से मिक्स करें कि बैंगन टमाटर आपस में अच्छे से मिक्स हो। और उसके बाद इसको फिर से दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे। बस इसमें और कुछ नहीं डालना है आपको, बस ये देखना है कि बैंगन हमारा सॉफ्ट हुआ कि नहीं। बैंगन को मिलाते हुए तोड़ते हुए चलाएं और आंच को मीडियम करके ही रखें, फूल बढ़ाकर नहीं रखना है। आपका रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। इस भरते को आप एक बार सुबह सुबह पराठे के साथ खाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसको टिफ़िन में भी खा सकते हैं, चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं। सभी तरीके से ये स्वादिष्ट लगता है। देखा आपने बिना बैंगन को पकाए हुए कैसे हमने टाइम बचा के कम टाइम में इस भरते को बनाया। अगर आप इस ट्रिक से बनाएंगे ना आपका बहुत टाइम बचेगा। वीडियो पसंद आता है, वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।